नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। मिट्टी का तन, मस्ती का मन, क्षण भर जीवन मेरा परिचय। मधुशाला की इन पंक्तियों में खुद को समा देने वाले हिंदी के एक महान कवि और लेखक हरिवंश राय बच्चन। यूँ तो हरिवंश राय बच्चन जी का भोपाल से कोई भी ताल्लुकात नहीं है, लेकिन उनके बेटे और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता अमिताभ बच्चन की शादी ने उनका भोपाल से संबंध जोड़ दिया। हरिवंश राय बच्चन जी का जन्म 27 नवंबर 1907 को इलाहाबाद के प्रतापगढ़ के पट्टी तहसील के अमोढ़ गांव में हुआ था। घर में उनको प्यार से बच्चन बोला जाता था। उन्होंने अपनी कविताओं और लेखन के लिए वह इतने प्रसिद्ध हुए कि बाद में इसी नाम से उन्हें पूरे दुनिया भर में एक अलग पहचान मिल गई। जन्म के कुछ साल के उपरांत ही वह अपने परिवार के साथ अमोढ़ गांव से इलाहाबाद आ गए और आकर इन्होंने जीरो रोड इलाके में एक किराए के घर में रहना शुरू किया, जिसके उपरांत उन्होंने अपनी प्राथमिक शिक्षा लेनी शुरू कर दी। उनकी आधे से ज़्यादा ज़िंदगी किराए के घर में रहने में ही बीत गई। हम बता दें कि प्राथमिक शिक्षा पूरी करने के उपरांत हरिवंश राय बच्चन ने सन उन्नीस सौ उनतीस में इलाहाबाद महाविद्यालय से बीए किया, जिसके उपरांत उन्होंने एमए में एडमिशन ले लिया। गांधी जी का असहयोग आंदोलन शुरू होने के कारण सन 1930 में उन्होंने एमए प्रथम वर्ष पास करने के उपरांत पढ़ाई छोड़ दी, जिसे उन्होंने सन उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस में पूरा किया। अंग्रेजी साहित्य के विख्यात कवि डब्ल्यू बी यीट्स की कविताओं पर रिसर्च करने के लिए वह कैम्ब्रिज भी गए। रिपोर्ट्स के अनुसार जब हरिवंश राय बच्चन बीए प्रथम वर्ष में थे, उसी बीच उनकी शादी श्यामा से हो गई, लेकिन श्यामा की मौत के उपरांत हरिवंश राय बहुत दुखी रहने लगे। अकेलेपन से दूर होने के लिए वह बरेली में रह रहे अपने दोस्त प्रकार प्रकाश के पास गए, जहां उनकी मुलाकात मिस तेजी सूरी नाम की एक लड़की से हुई और उन्हें उससे प्यार हो गया, जिसके बाद उनकी एक नई प्रेम कहानी शुरू हुई। वर्ष 24 जनवरी सन 1942 में हरिवंश राय बच्चन और तेजी बच्चन शादी के बंधन में बंध गए। उनकी आत्मकथा क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण, फिर बसेरे से दूर और दस द्वार से सोपान तक उनके बहुमूल्य लेखन रहे। हरिवंश राय बच्चन का सबसे बड़ी प्रसिद्धि मिली वर्ष 1935 में, जब उनकी कविता मधुशाला छपी। इसके अलावा वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में वह राज्यसभा के सदस्य के रूप में भी चुने गए। हरिवंश राय बच्चन को सन उन्नीस सौ छिहत्तर में पद्म भूषण से सम्मान से सम्मानित किया गया। 18 जनवरी वर्ष 2003 में मुंबई में जब हरिवंश राय बच्चन की उम्र पंचानवे वर्ष थी, तब उनका देहांत हुआ।